कर्मयोगी आवार्ड जो है हमने नाम इसके लिए चुना है कि वो खुद एक बहुत बड़े कर्मयोगी थे उनको सोसाइटी ने वो टाइटल दिया है तो वो हिसाब से हम लोग जो अपने अपने चेतर में जो अच्छा काम किया है अलग-अलग शेतर में बिजनस है आर्ट है लिटरेचर है ऐसा हमने पांच अलग-अलग मानुबव महानुविक्ती जो पॉंटुबूशन किया है उस चेतर में उनको हमने चुना है और उनको कल हम फलिसिटेशन करी है अपोसेट बस्वेश्वर होस्पितल सेधम रोड कलबूगी पाटिल साब के पहले पुन्यतिती पर एसार पाटिल फांडेशन जो फैमिली ट्रस्ट है उसके बिहाफ पे हम लोग एक फलिसिटेशन अवार्ड सेर्मनी कर्मयोगी अवार्ड सेर्मनी का प्रयोजन कर रहे हैं कल सुबह ग्यारा बजे संगम थेटर में ये प्रोग्राम ह होगा हम सभी लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं कि आके आप उस फंक्शन को सक्सस करिए कर्मयोगी अवार्ड जो है हमने नाम इसके लिए चुना है कि वो खुद एक बड़े कर्मयोगी थे उनको सोसाइटी ने वो टाइटल दिया है तो वो हिसाब से हम लोग जो अपने अ हैं पांच अलग-अलग मानुबव महान विक्ति जो पॉंट्रिबूशन किया है उस शेत्र में उनको हमने चुना है और उनको कल हम सलिसिटेशन करीं एसेस पाटिल साब का चाहने वाले बहुत है क्योंकि वो इतने प्यारे आदमी थे उनका नाम जैसा उनका नाम था शांत करींगे उनका जो एक विजन था कि भई इंडस्ट्रियल डवलप्मेंट होना है गुलवर्गा में और गुलवर्गा एरिया के लोगों को काम मिलना है तो हम उसको आगे बढ़ाने का पूरा कोशिश करें कल जो संगम तेयर्टर में फंक्शन है अगर आ सब लोग अगर आक को बहुत शांती होगा तो हम सब लोगों को रिक्वेस्ट करेंगे आके